दोस्तों क्या आप जानते हैं अंग्रेज इतने गोरे क्यों होते थे इनके गोरे होने का राज क्या है तो चलिए जानते हैं सालों पहले भारत में ब्रिटिस राज हुआ करता था हम अंग्रेजों को उनकी गोरी चम्री से ही जानते थे मगर एक रिसर्च में खुलासा हुआ कि ब्रेटेन के लोग गोरी नहीं बलकि काले थे आप हमेशा से गोरी अंग्रेजों की थेओरी पढ़ते आए हैं जिनमें आपको गोरी चम्डी और नीरी आँखों वाले उन अंग्रेजों के बारे में बताया गया है जो इंग्लेंड से आए थे मगर एक रिसर्च से यह खुलासा हुआ कि ब्रेटेन का पहला वैक्ति काली चम्डी वाला था यह बात एक डिने टेस्ट में सामने आई गोरो के देश का पूरवज काला था यह जानकर वाइग्यानिक भी हैरान है एक जैनेटिक टेस्ट की तहट जो नतीजिया है वा हैरान करने वाले हैं और पहली बार फेशियल टेखनीक का फ्रेव करके चेडर मेंड की हड़ियों का डिने टेस्ट किया गया तो आप पूछेंगे यह चेडर मेंड काउन है तो दोस्तो इन अग्रेजों का सबसे पहला पूर्वा चेडर मेंड ही था चेडर मेंड पूरी तरह से काला था और इसके बाल गुंगराले थे लेकिन इसकी आखें नीली थी चेडर मेंड की मृत्यू करीब 10,000 साल पहले हो गई थी इसकी हड़िया सोमर सेट के चेडर नदी में पाई गए थी ब्रिटेन में मिली यह हड़िया पूरी तरह से किसी नरकंकाल की तरह नजर आती है वग्यानिकों की माने तो वह भी इस फैक्ट को जानकर हैरान है कि आज अगर पहला ब्रिटेज नागरिक जिन्दा होता तो उसे एक ब्लैक मैन माना जाता इस रिशर्च में सामने आया कि ब्रिटेन में रहने वाले लोगों की गोरी चमडी बहुत पहले ही विक्सित हुई थी विसे सग्यों ने इस बात कभी पता लगाया कि चेडर मैन आज ब्रिटेन में रहा रहे दस में से हर एक नागरिक से जुड़ा है जिन्होंने जाज पर काम किया उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद नहीं थी कि ब्रिटेज पहले काले थे दोस्तों अंग्रेज की गोरे होने का मुख कारड यहा था कि उनकी देश की भागावलिक इस्तिती हंडी और बरफीली जलवायू तदा खान पान है इसलिए ऐसा होने पर आप भी गोरे हो सकते हैं अगर यह वीडियो आपको भसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चाले सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बगल में घंटे को दबा दीजिए